बिस्मिल्लार हमेरे निम्, we are doing question number 2, exercise number 1, question number 2, यह क्या है, write the following decimals in descending order, इसमें एक part करते हैं, पहले हमने एक किया था, अब हम एक और करते हैं, यह है part number B, 4.32, 4.32, 4.68, 4.68, 4.68, 0.31, 4.23, 4.31, 4.32, 4.68, 0.31, 4.23, 4.31, हमने क्या का ना, descending order, सबसे पहले हमने सबसे बड़ी निम् से बढक है, पिर उस्से चोटा, पिर उस्से चोटा, पिर उस्से चोटा, पिर उस्से चोटा, जो सबसे बढ़ा होगा हम उसको number 5 कहा देंगे जो उससे चोटा होगा उसको number 4 कहा देंगे जो उससे चोटा होगा उसको number 3 कहा देंगे जो से चोटा होगा उसको number 2 और पर उसको number 1 कहा देंगे तो सबसे पहले हमें यह पता चल गया कि सबसे चोटा 0.31 इसको हम कहा देंगे एंड पर है इसको सबसे चोटा तो सबसे चोटे के लिए कौंसा है वन ठीक है अब हमने कंपेर करना है आप यहां पर यहां पर जाना है 10th में ठीक है अब सबसे बड़ा उगा इसको नबर 5 कह दिया इसको नबर 5 कै अब इससे चोटा के यह फोटा क्या यह 4.32 है यह 4.23 है और 4.31 है अब देखे 444 यह 3 है यह 2 है यह 3 है ठीक है 3 3 ब्राबर है यहाँ पर 2 है यहाँ पर 1 है इस पर देखें तो यह बड़ा है इस बाद से 4.32 जो आना वो इसको नमबर 4 क्या देंगे हमारी बस रागया 4.31 और 4.23 444 ब्राबर है 3 और 2 में से 3 बड़ा है 4.32 बड़ा है इससे ठीक है इसको क्या दिया हमने नमबर 3 और यह नमबर 2 जो आंडर करेंगे तो क्या करेंगे सबसे पहले नम वाइल है नमबर 5 लिखेंगे। 4.68 पैर नमर फॉर पॉइंसे 4.32 पर नम फुर है नेमबर 4 क्या फॉर पॉइंसे 4.32 इस तरह से हमने इसको जो है ना डी सेंडिंग आर्डर में कर दिया हमने रैंक कर दिया वी है रैंक इंट इन्टो डिसेंडिंग और ठीक है तो यह आपने याद देखना सबसे पहले कि डिसेंडिंग का मतलब क्या हता है कि सबसे बड़े से हमने सबसे छोटे की तरफ जाना है ठीक है अगर आपको descending का meaning आता होगा तो फिर आपने जो है वो comparing वाला जो है वो जेन में लेके आना है कि कैसे decimals वाले numbers को आपस में compare करते हैं फिर उसके बाद आपने इस order में जाना इसका answer आपने लिख देना है